नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे भाई बात करेंगे, क्योंकि ये जो प्रैक्टिकल हुआ है लोगों के साथ में भी हो रहा है। हम बात करेंगे Corona test. जी हाँ साथियों, जो लोग दुबई से इंडिया जा रहे हैं उनके साथ हम बात करना चाहते हैं कि भाई मैटर क्या है। कुछ सजेशन आप भी हमें बताइए कि रियल में ऐसा कुछ हो रहा है। देखिए एक्चुअल में होता क्या है कि जैसे आप इंडिया से दुबई आ रहे हैं तो आपको दुबई सरकार की तरफ से, दुबई काउंसलेट की तरफ से एक ऑप्शन दिया गया है कि ये ये अथोराइज सेंटर हैं, ICMR रजिस्टर्ड हैं ऑनलाइन, जो हम इनको मान्यता देते हैं कि अगर यहाँ से आप कोविड टेस्ट करवाते हैं तो आप दुबई आ सकते हैं, कोई हमें दिक्कत नहीं है, कोई क्वारंटाइन होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। लेकिन क्या ऐसा इंडिया से जा रहे हैं तो भी ऐसा हो रहा है? कुछ लोग बोल रहे हैं कि हाँ हमें कोई दिक्कत नहीं है, हमने Corona test करवा लिया, हम सीधे घर पहुंच गए। कुछ लोगों के साथ ये समस्या आ रही है कि वो Corona test India Dubai से लेके जा रहे हैं साथ में, फिर भी उनको ज़बरदस्ती क्वारंटाइन कर दिया जाता है। जी हाँ, तो जो लोग भाई इंडिया पहुंच चुके हैं वो भी हमें कमेंट के द्वारा या मेरा व्हाट्सअप नंबर है इस पर आप मुझे बताइए, ताकि हम लोगों को ये बात बता सकें कि लोग बेचारे गरीब लोग जो तैसे कैसे तैसे करके यहाँ पे दुबई में मैंने देखा है लाइन लगती है, दो दो दिन लोग ख़राब होते हैं तब जाके उनकी रिपोर्ट मिलती है। तो ठीक है, यानी इंडिया से ज़्यादा लाइन यहाँ लग रही है दुबई में, मैंने खुद प्रैक्टिकल देखा है। ठीक है, कल परसों एक बंदा मिल गया था, बोला अबू धाबी, दुबई से अबू धाबी जाने के लिए मेडिकल करवाना होता है, ढाई दो सौ पचास दराम लगेंगे, पाँच हज़ार साढ़े पाँच हज़ार, पाकिस्तानी का ग्यारह हज़ार बन जाता है। ठीक है, इंडिया का पाँच साढ़े पाँच हज़ार रुपये बन जाता है। वो उनको बोला कि पहले दिन हम गए, हमें कुछ मतलब चक्कर काटते रह गए, उसके बाद में करवाया मेडिकल, तीन दिन दो दिन बाद रिपोर्ट मिली, यानी चार पाँच दिन बंदा खराब होता है तब जाके वो अबू धाबी पहुंच पाता है। लेकिन क्या एक इंडिया जाने के लिए पहले मैंने एक वीडियो डाला था, उसमें 250 दराम बताया गया था कि भाई मेडिकल का चार्ज लग रहा है, लेकिन वो वहाँ यहाँ के लोगों के लिए था 250, इसमें ये नहीं बताया गया था कि भाई ये इंडिया वालों के लिए अलग है या फिर एक एक ही उसमें सामान्य दिया गया था 250 दराम। तो मैंने वो बात बताई। अभी ये बात निकल के आ रही है कि अगर आप यहाँ रह के मेडिकल करवाते हो यहाँ के लिए, जैसे आपको अबू धाबी से दुबई से अबू धाबी जाना है या फिर नॉर्मल टेस्ट भी कराना चाहते हो तो 250 दराम लगेंगे। अगर आप यहाँ से इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल कोई भी अदर कंट्री जाते हो तो एक सौ अस्सी दराम आपका खर्चा आएगा, लगभग साढ़े तीन हज़ार के करीब आपका खर्चा लगेगा। यही अगर आप इंडिया से यहाँ मेडिकल लेके आते हो तो लगभग पंद्रह सौ सोलह सौ में हो जाता है, फिर भी यहाँ से डबल से भी ज़्यादा ढाई गुना महंगा पड़ जाता है। ये लोग फिर भी बेचारे यहाँ से मेडिकल रिपोर्ट साथ में लेके जाते हैं इंडिया में कि भाई चलो हम यहाँ पे तीन साढ़े तीन चार हज़ार खर्च कर देते हैं, जाते ही हम एयरपोर्ट से सीधा घर चले जाएंगे, वहाँ हम आइसोलेट होम क्वारंटाइन रह लेंगे पाँच सात दिन, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन अभी दो दिन तीन दिन पहले किसी बंदे ने मुझे जयपुर से एक वॉइस भेजी, बोला सर ये देखिए आप आप तो झूठ बोल रहे हो, आपने ये बोला था कि कोविड टेस्ट रिपोर्ट लेके जाओगे तो आपको एयरपोर्ट से सीधा घर भेज दिया जाए, लेकिन हम टेस्ट की रिपोर्ट लेके आए हैं दुबई से, लेकिन यहाँ पे हमें क्वारंटाइन कर दिया गया, ज़बरदस्ती बोला सात दिन आपको यहाँ एयरपोर्ट पे यहाँ पे रहना पड़ेगा, सरकारी क्वारंटाइन में उनको डाल दिया गया। उन्होंने वॉइस भी भेजी थी। फिर मैंने बोला ऐसा नहीं हो सकता यार, ऐसा हो ही नहीं सकता। फिर उन्होंने बोला कि मैंने रिपोर्ट लेके आया हूँ, कई लोगों ने दुबई से मेडिकल करवाया था, कईयों ने एयरपोर्ट पे मेडिकल करवाया था, ठीक है, और उनके पास सब कुछ है डॉक्यूमेंट, उनके बावजूद उनको जयपुर में क्वारंटाइन किया जा रहा है। राजस्थान जयपुर की मैं बात कर रहा हूँ। बोला अधिकारी नहीं सुनते हैं, बोला ये नहीं चलेगा, सात दिन रहना ही पड़ेगा। तो ये माजरा क्या है? जब इंडियन अथॉरिटी ने, एयरपोर्ट अथॉरिटी ने या डीजीसीए ने, जो भी इंडियन एयरलाइंस या इंडिया की सरकार, उन्होंने जो घोषणा, जो प्रपत्र या फिर जो गाइडलाइन जारी कर दी है कि भाई जो रिपोर्ट लेके आता है 96 आवर्स होने चाहिए वैलिड, वो सीधा बंदा घर जा सकता है। उसके बावजूद ये कंडीशन क्यों आ रही है, ये कहाँ दिक्कत हो रही है, या तो बताने वाले की समझ में सहारा है। फिर उन्होंने दोबारा दूसरे दिन रिकॉर्डिंग भेजी कि जो सर जो मेडिकल करवा के, हाँ मेडिकल करवा लिया, लेकिन वो साथ में लेके आ रहे हैं, उनको वो क्वारंटाइन कर रहे हैं, लेकिन मेडिकल करवाने के बाद ऑनलाइन एक वेबसाइट है, उस पर जाके आप उसको अप्रूव, आप उसको अपलोड करोगे उस पर, फिर चार पाँच छः घंटे बाद उधर से अप्रूवल आएगा कि is okay you are done, आप डायरेक्ट होम जा सकते हैं, अपने घर जा सकते हैं, ऐसा उन्होंने कुछ बताया। तो क्या आप लोगों के साथ ऐसा हुआ? जो लोग इंडिया पहुंच चुके हैं वो प्लीज़ मुझे व्हाट्सअप करें, और जो लोग इन दुबई से इंडिया जाने वाले हैं भाई रिपोर्ट लेके वो थोड़ा सा ध्यान ये रखें कि आपको रिपोर्ट आपके हाथ में है, लेकिन उनको इंडिया की एक वेबसाइट है, शायद मैं ढूंढ के लिंक भी डाल दूंगा, एक वीडियो मैंने पहले बनाया था उसमें वो वेबसाइट थी, शायद दिल्ली एयरपोर्ट ऐसे कुछ वेबसाइट थी वो। अगर आपके पास भी कोई वेबसाइट है तो भाई प्लीज़ मुझे व्हाट्सअप कमेंट ज़रूर करें आप, ताकि मैं और लोगों के साथ भी वो बातें शेयर कर सकूँ, ठीक है। तो उसमें वो उस पर अपलोड कर दें ताकि आपको अप्रूवल मिल जाए, एयरपोर्ट पे आपको दिक्कत नहीं हो। अप्रूवल का आपके मोबाइल पे या आपकी ईमेल पे कोई मैसेज मैसेज आता है, उसको आप एयरपोर्ट पे दिखा सकते हैं, साथ में मेडिकल रिपोर्ट रहेगी तो आप वहां से सीधा घर जा सकते हैं। वरना भाई ये एयरपोर्ट वाले हैं ना बड़े, मतलब क्या बोले भाई, ये मनमर्जी चला लेते हैं। जब कोविड टेस्ट की रिपोर्ट बंदे के हाथ में है उसको भी ये लोग मानते नहीं है, अब क्या मानेंगे भाई, बच्चों की जान लोगे? सोचने की बात है, शर्म आने की बात है। जब दुबई जैसी कंट्री मान रही है कि आप इंडिया से कोविड टेस्ट रिपोर्ट लेके आ रहे हैं, हमने हमने मान लिया, लेकिन ये लोग नहीं मानते जी, इंडियन वो लोग नहीं। जयपुर एयरपोर्ट की मैं बात कर रहा हूँ, बाकी तो मेरे पास कोई न्यूज़ नहीं आई है। दिल्ली वाले जाने दे रहे हैं और लोग जा रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, लोग घर पर जा रहे हैं, लेकिन कुछ कंडीशन में नहीं जा पा रहे हैं। तो इन चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखें। रिपोर्ट यहाँ से लेके जा रहे हो तो एयरपोर्ट अथॉरिटी वाली वो वेबसाइट है, उस पर जाके वो अपलोड जरूर कर दें। आपको नहीं करना आता तो आप जहाँ से टिकट बनवाते हैं वहीं से करवा लो ना यार, वो उनको प्लीज़ रिक्वेस्ट करेंगे तो वो कर कर देंगे उस पर। फिर आपकी मेल, लेकिन वो अप्रूवल उसकी मेल आईडी पे जाएगा। बेस्ट ये कि आप अपने मोबाइल से ही उनको बोलिए कि मेरे मोबाइल से कर दो, ताकि आपके मोबाइल पे वो रिप्लाई आएगा ना पाँच छः सात घंटे बाद में, तो वो स्क्रीनशॉट रख लीजिए।
साथ में आपको आपका कोविड टेस्ट रिपोर्ट है तो आप जयपुर या फिर कहीं पर भी ये समस्या खड़ी करते हैं कि आपको क्वारंटाइन होना पड़ेगा तो वो दिखा सकते हैं। और फिर आप थोड़ा सा भाई ज़ोर ज़बरदस्ती भी कर सकते हैं, क्योंकि आप लीगल हैं। इंडियन सरकार की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग आप काम कर रहे हो, उनको आप पूछ सकते हो कि ठीक है हमें, हम क्वारंटाइन हो जाएंगे, लेकिन आप अपनी गाइडलाइन तो दिखाइए कि ये देखिए हमारे पास गाइडलाइन आई हुई है कि अब आप दुबई से टेस्ट करवा के आ रहे हैं या दूसरी किसी भी कंट्री से टेस्ट करवा के आ रहे हैं, फिर भी हमको क्वारंटाइन करेंगे। गाइडलाइन तो दिखा सकते हैं ना, ये आपका अधिकार है, आप ये सवाल कर सकते हैं उनसे। बस ये जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। आपके पास वो मेल आईडी या और भी कोई सजेशन देना हो तो मुझे व्हाट्सअप कमेंट जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।